आप देख रहे हैं सत्य खबर दबाईए ये सब्सक्राइब का बटन और पाईए देश प्रदेश की हर खबर देवा फाउंडेशन की अध्यक्ष साधवी देवा ठाकुर ने महिलाओं के ऊपर अत्याचार करने वाले लोगों को जानवरों की संग्या दी और सरकार से अपील की कि महिलाओं और बेटियों के साथ बलातकार करने वाले आरोपियों को सीधे तोर पर फांसी दी जाए साधवी देवा ठाकुराज इनेलो नेता गौरवद्वारा लाडवा में आयोजित कराए गए एक कारेक्रम में युवाओं को संबोधित कर रही थी इस मौके पर उन्होंने कहा कि आज देश में महिलाओं और बेटियों के साथ अपराद बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में सरकार को इन जानवरों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने की जरूरत है उन्होंने सरकार से अपील करते हुए कहा कि महिलाओं के उपर अत्यचार करने वाले लोगों के खिलाफ सक्त कानून बनाये जाएं वहीं महिला दिवस के मौके पर उन्होंने कहा कि आज महिलाएं पूर्षों से किसी भिक्षेत्र में कम नहीं है बलकि महिलाएं पूरे साल पूर्षों के साथ कदम से कदम मिला कर चलती है उन्होंने महिलाओं से भी अपेल करते हुए कहा कि अब महिलाओं को भी अपने अधिकारों के प्रती सजग होने की जरूरत है कि आपको मध्यपरदेश की तरह की बलातकार करने वाले लोगों को मृत्यू दंड सेम टाइम पर होना चाहिए और इस कानून में बदलाव लेके आना चाहिए एक तो इसकी विसेश रूप से जरूरत है दूसरा आज जहां देश में महिलाओं कहीं भी किसी वर्ग में किसी से पीछे नहीं है वहाँ आज भी सोसन कैसे क्यूं हो सकता है इसके उपर सरकार को सक्त कदम उढ़ाने चाहिए और उसके बाद भी ऐसी गटनाएं गटित होती है तो इससे सरमनाक बात क्या हो सकती है जिस देश में नारी को पूजा जाता है क्या सरकार नारी सुरक्षा के लिए बेफेल है बिलकुल वहीं युवाओं से पिल करते हुए साधवी देवा ठाकुर ने कहा कि अगर हम सभी देश की तरक्की और मजबूती चाहते हैं तो सभी युवाओं को भी देश की सरकार के साथ मिल जुल कर काम करना होगा वहीं साधवी देवा ठाकुर ने इस मौके पर राम मंदिर के उपर भी अपनी राय रखी उन्होंने कहा कि अयोध्या में हर हाल में राम लिला का मंदिर जरूर बनेगा सत्यखबर के लिए लाडवा से नरेश की रिपोल्ट आप देख रहे हैं सत्यखबर दबाईए ये सब्सक्राइब का बटन और पाईए देश प्रदेश की हर खबर